हेलो मेरे प्यारी दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ग्रेट की बहुत ही सिंपल सी और आसान सी रेसिपी वेच टोस्त जिसे बनाने में बहुत ही कम समय लगता है बहुत ही कम इंक्रियंस में बनक अधी बारिक कटी हुई गाजर और साथ ही लास्ट में हमने एड करना है बारिक बारिक कट करके धनिया के पत्ते बस इसी के साथ हमने यहां पे आदा से एक कटोरी के बीच में बेसन आड करना है अब इसी के बाद हमने इसमें कुछ मसाले एड करना है तो सबसे पहले हमने तो ऑड़ा नमक आपकी टेस्के करना है एक Defa, अदा से एक छोटा चमच हल्दी पाउडर आदा शुक्त चमच लगभग अधा से एक छूटा चमचर पस अदul इसके बाद अब हमने इसमें सारे मसालो को बेसन को सबसी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अब साथ ही हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस बैटर को अच्छी तरह से पतला कर लेना है दीरे धीरे हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालके इस बैटर को अच्छी तरह से फेटना है ताकि इसमें जरा भी लंपस ना पड़ें तो बस देखिए हमने हमारे बैटर को इतना पतला कर लेना है कि आराम से हमारी ब्रेट के उपर जो है वो स्प्रेड हो जाए तो बस अब हमारा जो बेटर जो है बेशन का तयार हो गया है तो चलिए अब हम हमारी bread तयार करते हैं तो मैंने एक तबा लिया है इस अच्छी तरह से गम कर लिया है और हलका हलका सा इसमें oil लगा लिया है अब इसमें घी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं बस ये मेरी ब्रेट की स्लाइज है अब हमने जो बेटर बना के रखा हुआ था वो हमने इस ब्रेट के ऊपर अच्छी तरह से चारों तरफ स्प्रेट कर देना है बस बड़े अराम से जो हमारा बेटर ब्रेट की ऊपर लग चाएगा कोई दिकत नहीं आएगी तीरे तीरे हम इस तरह से फैलाते हुए पूरी ब्रेट को हमने कवर कर देना है बस अब यह हमारा अच्छी तरह से लगके हो चुका है अब हमने हमारी ब्रेट को जो है दूसरी तरफ से पलट देना है बस इसी के साथ हमने इस वाली साइट में भी अपने बैटर को लगाना है तो बस धीरे धीरे जिस तरह हमने हमारी दूसरी साइट में बैटर लगाये हुआ था इस साइट में हम वो सारा बैटर लगाएंगे हलका हलका सा ब्रेट के उपर ओलिया घी लगा लीजिए और बस हमारा जो बेटर है उसे अच्छी तरह से इस तरफ भी फैला लीजिए तो बस अब इस तरफ से भी हमारा जो बेटर जो है ब्रेट को अच्छी तरह से कवर हो गया है अब हमने इस तरफ से भी जो हमारी ब्रेट है वो पलट देनी है यो देखी हमारा जो दूसरी तरwo का बेटर है वो भी अच्छी तरह से सीह गज़ है जो साहरा बेटर जोए ब्रेट में अच्छी तरह से कम टीटली बेसन को पाग जाने तक के लिए सेखना है तो बस अभी हमारे बिल्कुल तयार है तो यह देखिए हमारी जो टोस्ट है वेच्ट टोस्ट बन करके फटाफट तैयार हो गई है कोई जहन जटनी लगी कोई टाइम नहीं लगा फटाफट से हमारी टोस्टोय बन के तयार हो गई है, बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी, बच्चों के साथ साथ बड़ो को भी पसंद आएगी, लंच बॉक्स हो, ब्रेक्फास्ट हो, या हलकी फुलकी भूक हो, उसके लिए तो एक तम पॉफिक्ट रेस्पी है, यह देखे लग लिए ना, होत अच्छी दिख रही है, यह देखे अच्छी तरह से पक रख हुआ है मारा टोस्ट पेसब हों बहुत ceram यह जो रिआ कर दो है, तो पस ही को, है हमस्तेस्क्रीब धोस को सब्स्टी के लिए तब तक के लिए गाईAre स्टी ठीक एर हुआर